हेलो चैंपियंस, क्या हाल चाल है आप सबके? मैं Kamal Sharma स्वागत करता हूं आपका Infinity Learn by Shri Chaitanya पे। तो बच्चों आज हम लोग अपने इलेवेंथ के प्रारंभ बैच में क्या करने वाले हैं? तो आज प्रारंभ बैच में हम लोग अंत करने वाले हैं एक और मजेदार चैप्टर का, जिसका नाम है States of Matter, जहां पे हम लोग गैशियस स्टेट पढ़ते हैं। तो गैशियस स्टेट का बच्चों ये आज आखिरी लेक्चर है। इसके बाद हम लोग एक नया चैप्टर शुरू करेंगे और वो चैप्टर होगा redox reaction. Sir redox reaction क्यों शुरू करें, वो तो सेकंड बुक का पहला चैप्टर है, क्योंकि जो पहले तीन चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, mole concept, gaseous state, redox reaction, ये तीनों आपस में बहुत ज्यादा जुड़े हुए हैं। तो जब तक हम इन तीनों चैप्टर को नहीं पढ़ लेते ना, एक फील नहीं आती यार कि हाँ मोल कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है। तो इस वजह से पहले हम लोग ये तीन चैप्टर करेंगे और उसके बाद हम लोग फिर एनसीईआरटी के सीक्वेंस में जाएंगे, एटॉमिक स्ट्रक्चर, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, ऐसे कर करके चैप्टर को पढ़ा जाएगा। तो गैशियस स्टेट में बच्चों हम लोग क्या-क्या पढ़ चुके हैं। लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था गैशियस स्टेट में? लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था रियल गैस का, अरे ये मार्कर पेन भाई इतना मोटा क्यों चल रहा है, हाँ, रियल गैस का मतलब समझा था और रियल गैस और आइडियल गैस की फाइट देखी थी कि भाई रियल गैस क्या होती है, हमारे आसपास की जितनी भी गैसेस हैं उन सबको हम रियल गैस कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि वो आइडियल बिहेवियर या जो PV is equal to nRT behaviour उसको फॉलो नहीं करती हैं। और इस बात की मेजरमेंट की थी Z से कि अगर Z वन है तो आइडियल बिहेवियर मिल रहा है, अगर Compressibility Factor या तो वन से ज्यादा हो जाएगा रियल गैस के लिए या वन से कम हो जाएगा। वन से कम का मतलब अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा डोमिनेटिव है और गैस को कंप्रेस करना आसान है। अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा डोमिनेटिव है और गैस को कंप्रेस करना आसान है, और वन से बड़ा होने का मतलब रिपल्शन फोर्स ज्यादा डोमिनेटिव है और गैस को कंप्रेस करना मुश्किल है। गैस को कंप्रेस कर पाना मुश्किल होगा। क्या होगा? मुश्किल होगा। और अगर हम यहां पे सोचें और क्या बात समझी थी कि अगर Z1 से ज्यादा हो गया तो इस टाइप के डेविएशन को बोल दिया पॉजिटिव डेविएशन। इस टाइप की डेविएशन को हमने क्या बोला? Positive deviation. वन से छोटे को क्या बोल दिया? Negative deviation. Z का नाम क्या है भाई? Compressibility factor. Z का नाम क्या है? Compressibility factor. कब एक आइडियल गैस या एक real gas ideal behaviour show कर सकती है? तो अगर हम एक रियल गैस को बहुत ज्यादा लो प्रेशर और बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर पर रखें तो वो हमें अप्रॉक्स क्लोज टू आइडियल बिहेवियर देती है। तो हमने Z की वैल्यू भी देखी थी अलग अलग कंडीशन पे। लास्ट लेक्चर नंबर फोर में हमने Z की वैल्यू देखी थी कि लो प्रेशर पे Z1 से कम आता है तो क्यों आता है, हाई प्रेशर पे Z1 से ज्यादा आता है तो क्यों आता है, और कैसे हम कंडीशन को सेटिस्फाई करा के Z को वन के क्लोज ला सकते हैं। और इसी हाई टेम्परेचर के लिए टेम्परेचर डिफाइन किया जिसका नाम था बॉयल टेम्परेचर। क्या था नाम? बॉयल टेम्परेचर। कि वो टेम्परेचर जिसके ऊपर, वो टेम्परेचर जिसके ऊपर हमें आइडियल बिहेवियर मिलेगा, उस टेम्परेचर को बोला गया बॉयल टेम्परेचर। सबको क्लियर है ये बात? वो टेम्परेचर जिसके ऊपर हमें आइडियल बिहेवियर मिलेगा उस टेम्परेचर को कहा गया बॉयल टेम्परेचर। तो पहले मैं तुम्हें दो चार क्वेश्चन कराता हूं, फिर हम इसके आगे के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। कई सारे क्वेश्चन मैंने तुम्हें होमवर्क में दिए थे जो आइडियल गैस के न्यूमेरिकल पे बेस्ड थे, right. Dalton's law of partial pressure, PV is equal to nRT और काइनेटिक थ्योरी ऑफ gases, इन सब पे बेस्ड क्वेश्चन थे। देखो क्वेश्चन को पढ़ो ध्यान से, देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। एक गैस है 350 केल्विन और 15 बार पे जिसकी molar volume, molar volume 20% smaller है आइडियल गैस से। The correct option about the gas and its compressibility factor. देखो दो तीन तरह से समझ सकते हो, लॉजिकली समझते हैं पहले। सबसे पहले लॉजिक जाते हैं कि भाई लॉजिक क्या कहता है। लॉजिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि लॉजिक क्या कह रहा है हमारा। NEET का क्वेश्चन है, दस सेकंड में भी सॉल्व हो सकता है अगर लॉजिक क्लियर है। तो लॉजिक क्या कह रहा है कि गैस की वॉल्यूम कम है, गैस की वॉल्यूम कम है आइडियल गैस से अंडर सिमिलर कंडीशन। वॉल्यूम कम होने का मतलब अगर हमने दबाया तो हमारी रियल गैस ज्यादा दब गई। और ऐसा कब होगा? वॉल्यूम कब कम मिलेगी? आइडियल गैस में तो ना ही सपोर्ट है, ना ही अपोज है, ना ही अट्रैक्शन है, ना ही रिपल्शन है, ना वो दबाने पे पास आने में मदद कर रही है आइडियल गैस, ना दूर जाने के लिए मदद कर रही है। वो नॉर्मल है, कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, कोई फोर्स ऑफ रिपल्शन नहीं। लेकिन रियल गैस में अगर अट्रैक्शन हुआ तो सपोर्ट मिलेगा, ज्यादा दब जाएगी। रिपल्शन हुआ तो अपोज मिलेगा, कम दबा पाओगे। तो अगर रियल गैस की वॉल्यूम कम है, इसका मतलब इसकी कंप्रेशन ज्यादा हुआ। वॉल्यूम घटने का मतलब इसका कंप्रेशन ज्यादा हुआ। और कंप्रेस ज्यादा कब हुई होगी? जब यहां पे अट्रैक्शन का फोर्स भारी पड़ा होगा, अट्रैक्शन का फोर्स भारी पड़ गया होगा। तो इससे हमें दो बात मिल गई कि पहली बात भैया ये मिल गई कि Z जो है कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा तो Z की वैल्यू कम, तो Z वन से छोटा है और अट्रैक्टिव फोर्स डोमिनेट करते हैं।
Z वन से छोटा है और अट्रैक्टिव फोर्स डोमिनेट करते हैं। ये हुआ लॉजिक। दूसरा मैथ्स, लॉजिक का ही ऑल्टरनेट मैथ्स है कि भैया Z होता है PV of gas divided by PV of ideal. Condition बोल दिया सेम है, कंडीशन बोल दिया सेम है, इसका मतलब प्रेशर सेम है, प्रेशर सेम है, वॉल्यूम कम है, तो Z की वैल्यू फिर से क्या आ गई, वन से छोटी आ गई। प्रेशर सेम, प्रेशर काटो, वॉल्यूम ऑफ गैस छोटी तो वॉल्यूम ऑफ गैस छोटी, तो Z की वैल्यू वन से कम, Z की वैल्यू वन से कम यानी अट्रैक्शन फोर्स डोमिनेट। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा मिलते हैं NEET एग्जामिनेशन, बहुत मिलते हैं ऐसे क्वेश्चन कि भाई अगर एक गैस है, ध्यान से देखना, कार्बन मोनोऑक्साइड, किसी भी गैस का नाम दिया, थ्योरी क्वेश्चन है तो रियल गैस मानो, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है तो सब आइडियल गैस मानो। तो गैस का नाम दिया है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये कब रियल गैस से आइडियल बिहेवियर दिखाएगी? तो आइडियल बिहेवियर की कंडीशन क्या है? प्रेशर कम हो, टेम्परेचर ज्यादा हो। प्रेशर कम हो और टेम्परेचर ज्यादा हो। तो देखें भाई, प्रेशर का कम और टेम्परेचर का ज्यादा, ऑप्शन संख्या चार, डी ऑप्शन करेक्ट बन गया। कौन सा ऑप्शन करेक्ट बना? डी ऑप्शन करेक्ट आंसर बना। एक और क्वेश्चन समझते हैं, कौन सी गैस आइडियल गैस से बहुत ज्यादा डेविएशन दिखाएगी? तो ध्यान रखना, डेविएशन आता है बिकॉज ऑफ फोर्सेस। जिस गैस में फोर्स ज्यादा स्ट्रांग होंगे उसका डेविएशन ज्यादा होगा। ये मत सोचना है पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव तो सिर्फ एक कंपैरिजन है, ऐसा नहीं कि पॉजिटिव वैल्यू बड़ी है नेगेटिव वैल्यू कम है। डेविएशन में साइन मत सोचो जब मैक्सिमम मिनिमम की बात करें, कौन ज्यादा दूर होगा, चाहे वो नीचे दूर जाए चाहे वो ऊपर दूर जाए, क्योंकि डेविएशन का मतलब डेविएशन है, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो। तो ये gas non polar, non polar में van der Waals फोर्स, ये दोनों gases non polar, van der Waals force. Ammonia polar gas जिसमें हाइड्रोजन बॉन्ड, कौन से बॉन्ड बनेंगे? हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है। अमोनिया, वाटर, एचएफ, ये सब हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं। हाइड्रोजन बॉन्ड का मतलब यहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्सेस काफी स्ट्रांग होंगे। इन चारों ऑप्शन में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स कौन लगाएगा? अमोनिया। तो सबसे ज्यादा डेविएशन कौन दिखाएगा? अमोनिया। ऐसे क्वेश्चन कई बार NEET में पूछा गया है, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे और ये समझेंगे कि डेविएशन हमें ज्यादा क्यों मिलता है। क्लियर है सबको? सबको समझ में आया?
फिर से सिमिलर क्वेश्चन, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन अलग-अलग लैंग्वेज में तुम्हें मिलेंगे कि एक रियल गैस भाई कब आइडियल बिहेवियर दिखाती है। Low temperature, low pressure, high temperature, low pressure, high temperature, option A बन गया सही आंसर। कभी वो तुम्हें लैंग्वेज में दे देंगे, कभी वो टेम्परेचर प्रेशर की कुछ वैल्यू रख देंगे, तो वो ऑप्शन ढूंढना जिसमें टेम्परेचर सबसे ज्यादा हो और वो ऑप्शन ढूंढना जिसमें प्रेशर सबसे कम हो। आइडियल बिहेवियर के लिए टेम्परेचर सबसे ज्यादा, प्रेशर सबसे कम। उसी का अपोजिट क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं NEET एग्जाम में इस टॉपिक से, रियल गैस से, डायरेक्ट थ्योरी वाले क्वेश्चन, रियल गैस से डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन आते हैं। किस गैस का डेविएशन ज्यादा होगा? कम डेविएशन कम मिलता है जब प्रेशर ज्यादा हो, टेम्परेचर, सॉरी प्रेशर कम हो, टेम्परेचर ज्यादा हो, तो ज्यादा डेविएशन मतलब इसका उल्टा। आइडियल बिहेवियर कम मिलता है जब प्रेशर कम है, टेम्परेचर ज्यादा है। इसका उल्टा कर दो, यानी कि अगर प्रेशर ज्यादा हो गया और टेम्परेचर कम हो गया तो वहां पे डेविएशन आइडियल बिहेवियर से डेविएशन ज्यादा आएगा। तो वही कम डेविएशन कम मिलेगा, ज्यादा डेविएशन कम मिलेगा। कब Z की वैल्यू, ऐसा क्वेश्चन। तो इससे बाहर रियल गैस में बच्चों, इससे बाहर का क्वेश्चन कभी नहीं आता है, कभी नहीं आता है। Z अगर Compressibility Factor है, van der Waals equation at low pressure, low pressure पे van der Waals equation क्या होगी? फिर से दो तरीके, पहला भैया लॉजिक, लॉजिक भाई क्या कहते हैं, लो प्रेशर पे कंप्रेशन आसान होता है तो Z की वैल्यू वन से छोटी होनी चाहिए। लो प्रेशर पे कंप्रेशन आसान होता है तो Z की वैल्यू वन से छोटी होनी चाहिए, ठीक है। लो प्रेशर पे वॉल्यूम बहुत ज्यादा है तो वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर को इग्नोर किया जा सकता है। लो टेम्परेचर पे वॉल्यूम बहुत ज्यादा है तो वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर को इग्नोर कर सकते हैं। तो वो ऑप्शन जहां पे बी आ रहा है, जहां पे वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर आ रहा है, वो तो पॉसिबल ही नहीं है, है ना। जहां भी वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर आ रहा है वो तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि हम लो प्रेशर पे वॉल्यूम को इग्नोर करते हैं, वॉल्यूम करेक्शन को। वरना जैसे सिखाया था, पूरी इक्वेशन बनाओ, फिर इस पूरी इक्वेशन को एनआरटी से डिवाइड करते थे, एनआरटी से डिवाइड करते Z बन जाता था one minus N A by V R T. अगर वन मोल की बात करें अगर मोल नहीं लिखा इसका मतलब वन मोल की बात करें तो कौन सा एक्सप्रेशन आ गया? बी वाला। तो या तो पूरा एक्सप्रेशन निकालो या थोड़ा बहुत लॉजिक लगा लो कि किस कंडीशन पे किस बात को तुम इग्नोर कर सकते हो। या तो पूरा एक्सप्रेशन निकालो, नहीं तो थोड़ा बहुत लॉजिक लगा लो कि किस कंडीशन पे कौन सी बात को हम इग्नोर करते हैं। हाई प्रेशर पे प्रेशर करेक्शन इग्नोर हो सकता है, लो प्रेशर पे वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर इग्नोर हो सकता है, क्योंकि वॉल्यूम काफी ज्यादा होगी, वॉल्यूम काफी ज्यादा होगी। तो ऐसे क्वेश्चन भी बच्चों आप लोगों को मिलेंगे। Positive deviation from ideal behaviour, positive deviation from ideal behaviour कब मिलता है? तो पॉजिटिव डेविएशन का मतलब है z की वैल्यू वन से ज्यादा, z की वैल्यू वन से ज्यादा, z की वैल्यू वन से ज्यादा क्यों? क्योंकि उसमें इंटरैक्शन होगा। कैसे? रिपल्शन होंगे। Z की वैल्यू वन से ज्यादा यानी रिपल्शन फोर्सेस ज्यादा होंगे। तो Z वन से ज्यादा होना चाहिए और रिपल्शन फोर्सेस ज्यादा होने चाहिए। Z वन से ज्यादा और रिपल्शन फोर्सेस ज्यादा होंगे। क्लियर है सबको ये बात? चलो अभी कुछ क्वेश्चन और करेंगे, पहले हम थोड़ी सी बातें और समझते हैं। एक ऐसा ग्राफ मिलेगा आपको एनसीईआरटी में, कहां मिलेगा सर? ये वाला जो पोर्शन है जहां पे ये ग्राफ मिलेगा वो पोर्शन पढ़ना है। इसको एंड्रयू आइसोथर्म कहते हैं और हेडिंग का नाम होगा लिक्विफैक्शन ऑफ gases. जहां पे बच्चों आप लोगों को एक ग्राफ मिलेगा उसका नाम होगा लिक्विफैक्शन ऑफ gases. क्या देखा एंड्रू ने? देखो आइडियल गैस का मतलब समझो पहले कि ऐसा क्यों है या ये बातें हम क्यों पढ़ रहे हैं। आइडियल गैस का मतलब कोई अट्रैक्शन फोर्स नहीं। अब आइडियल और रियल गैस के बीच में एक दीवार खिंच चुकी है। नेवर से नेवर। पहले इस बात को समझेंगे कि भाई लिक्विफिकेशन का मतलब क्या है। लिक्विफिकेशन मतलब पार्टिकल्स दूर दूर हैं, उन पार्टिकल्स को पास लाना है और लिक्विड बनाना है। यही तो मतलब है लिक्विफिकेशन का, कि हम गैस को बदलना चाहते हैं लिक्विड स्टेट में, गैस को लिक्विफाई करना चाहते हैं। अब अगर मुझे गैस को लिक्विफाई करना है, अगर मुझे गैस को लिक्विफाई करना है तो मुझे उसमें अट्रैक्शन फोर्स चाहिए। अगर, अगर अट्रैक्शन फोर्स ही नहीं होगा तो सोचो क्या होगा। अगर अट्रैक्शन फोर्स ही नहीं हुआ तो पार्टिकल को तुम कितना ही पास लाओ वो आपस में चिपकेंगे नहीं, आपस में दोस्ती नहीं बनाएंगे। तो आपस में दोस्ती बनाने के लिए जरूरी है कि उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स आए। अट्रैक्शन फोर्स आना कंपलसरी है। आइडियल गैस में कोई अट्रैक्शन फोर्स नहीं तो लिक्विफिकेशन हो ही नहीं सकता है।
रियल गैस में सोचो, रियल गैस में सोचो, रियल गैस में अट्रैक्शन भी डोमिनेट करता है, रिपल्शन भी। रिपल्शन के लिक्विफिकेशन को अगर सोच रहे हैं तो भाई रिपल्शन तो और बुरी कंडीशन है, रिपल्शन तो इससे भी बेकार कंडीशन, अब तो पास भी नहीं आना चाहे, पहले तो चलो पास आने से मना नहीं कर रहे थे, दुश्मनी आ गई। लिक्विड बनाने के लिए हमें क्या चाहिए कि गैस का अट्रैक्शन फोर्स डोमिनेट करे, यानी किसी गैस को लिक्विड बनाना है तो उसके Z को वन से कम रखना है, उसके Z को वन से कम रखना है या Z की वैल्यू कम रखनी है। Z की वैल्यू जितनी कम होगी गैस की, गैस का Compressibility Factor जितना कम होगा, उस गैस को लिक्विड बना पाना उतना आसान होगा, उस गैस को लिक्विड बना पाना उतना आसान होगा। और Z की बात करें तो Z को घटाने के लिए, याद है ज्यादा टेम्परेचर पे पार्टिकल दूर जाएंगे, अट्रैक्शन चाहिए तो टेम्परेचर कम करना होगा, तो Z को घटाने के लिए टेम्परेचर को घटाना पड़ेगा, टेम्परेचर को घटाना पड़ेगा। हाई टेम्परेचर पे Z1 से ज्यादा आता है, यानी कि अगर हम इस बात को जब लॉजिकली सोच रहे हैं तो यह समझ में आना चाहिए कि भाई टेम्परेचर क्या करता है, टेम्परेचर पार्टिकल्स को दूर भेजता है, टेम्परेचर पार्टिकल को काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड करता है। Three by two K B T Boltzmann constant. तो अगर मुझे गैस के पार्टिकल को पास लाना है, गैस के पार्टिकल को पास लाना है तो उनको पास लाने के लिए काइनेटिक एनर्जी कम करनी है, वरना वो दूर चले जाएंगे। तो कोई ना कोई गैस के लिए एक ऐसा टेम्परेचर होगा, अगर उस टेम्परेचर से मैं ऊपर चला गया तो इतना ज्यादा Z हो जाएगा, Z1 से ज्यादा हो जाएगा, और उसके ऊपर, उसके ऊपर लिक्विफिकेशन कभी नहीं होगा। तो इस अपर लिमिट को बोला critical temperature. इस अपर लिमिट को क्या बोला? Critical temperature. कि अगर तुम गैस को लिक्विफाई करना है तो तुम्हें टेम्परेचर इससे पीछे ही लाना है, इसके आगे गए तो लिक्विफिकेशन नहीं होगा। यानी critical temperature वो टेम्परेचर है जिसके बाद गैस का Z1 से ज्यादा हो जाएगा, और गैस वन से ज्यादा Z होगा तो उसका लिक्विफिकेशन नहीं हो पाएगा, उसका लिक्विफिकेशन नहीं हो पाएगा। तो यही बात एंड्रू ने अपने ग्राफ में देखी। किस गैस के लिए ग्राफ बनाया था, ये सब बातें ध्यान में रखनी है। कार्बन डाइऑक्साइड के लिए क्या देखा, प्रेशर वॉल्यूम ग्राफ बनाया। हमेशा ग्राफ को इस डायरेक्शन से देखो, हमेशा ग्राफ को इस डायरेक्शन से देखो, ठीक है, कि जब तुमने प्रेशर को बढ़ाया, जब बच्चों तुमने प्रेशर को क्या किया, बढ़ाया, तो प्रेशर को बढ़ाते समय प्रेशर ऊपर जा रहा है तो वॉल्यूम पीछे जा रही है, प्रेशर को बढ़ाया तो वॉल्यूम पीछे जा रही है। तो जैसे जैसे प्रेशर को बढ़ाते गए वॉल्यूम घटती गई, जैसे जैसे प्रेशर को बढ़ाते गए वॉल्यूम घटती गई, लेकिन किसी भी 50 डिग्री पर जब ग्राफ बनाया तो किसी भी वैल्यू पे एंड्रू को आइसो, आ, CO2 gas liquid बनते हुए नहीं दिखी। ग्राफ को ठंडा किया, मतलब टेम्परेचर को ठंडा किया, अभी भी कंप्रेशन आसान हो गया लेकिन लिक्विड नहीं बनी। पहली बार जो लिक्विड CO2 मिला, पहली बार जो लिक्विड CO2 मिला वो मिला 30.98 डिग्री सेल्सियस पे। कब मिला? 30.98 डिग्री सेल्सियस पे। तो क्या पता चल रहा था एंड्रू के इस ग्राफ से, इसके नीचे लिक्विड बन जाएगा, ये लिक्विफिकेशन हो रहा है। इस येलो वाले रीजन के इस साइड गैस लिक्विड है, इस येलो वाले रीजन के इस साइड लिक्विड है, इस येलो वाले रीजन के इस साइड गैस है, बीच में कन्वर्जन, बीच में कन्वर्जन। तो इस टेम्परेचर के ऊपर कभी भी गैस पे कितना भी प्रेशर लगा लो, दब जाएगी, वॉल्यूम पास हो जाएगा, कम हो जाएगा, लेकिन लिक्विड CO2 नहीं मिलेगी। लिक्विफिकेशन कब हो पा रहा है? जब हम एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से नीचे आ रहे हैं। इसी पर्टिकुलर टेम्परेचर को क्या बोला? Critical temperature. अब इस टेम्परेचर पे भी ऐसा नहीं कि ठंडा किया तो लिक्विड बन गए, ठंडा करना है लिक्विड बनाने के लिए एक प्रेशर लगाना पड़ा, उस प्रेशर को बोला क्रिटिकल प्रेशर। एक वॉल्यूम मिली, उस वॉल्यूम को बोला क्रिटिकल वॉल्यूम। सो इन तीनों को हम Critical Parameters बोलते हैं, जो ये बात समझाते हैं कि भाई गैस का लिक्विफिकेशन कैसे होगा, गैस का लिक्विफिकेशन कैसे होगा, इसको समझाते हैं हम क्रिटिकल पैरामीटर से, क्रिटिकल पैरामीटर से। तो जरा देखा जाए, अगर, अगर हम यहां पे देखें डेफिनेशन, तो critical temperature क्या है? वो टेम्परेचर जिसके ऊपर, वो टेम्परेचर जिसके ऊपर गैस का लिक्विफिकेशन इम्पॉसिबल है। यानी अगर तुम्हें गैस को लिक्विफाई करना है तो critical temperature कम करना है, गैस को लिक्विफाई करना है तो critical temperature से नीचे लेके आना है। क्रिटिकल प्रेशर क्या है? गैस अगर क्रिटिकल कंडीशन पे है, critical temperature पे, तो जब प्रेशर लगाना पड़ता है उसको कहा क्रिटिकल प्रेशर। क्रिटिकल वॉल्यूम क्या है? गैस का 1 मोल जितनी वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है critical temperature और प्रेशर पे, उसको कहा क्रिटिकल वॉल्यूम। और एक और टर्म आया, वैसे तो देखो इनके फॉर्मूले भी, जैसे टीसी का फॉर्मूला है, मैं फॉर्मूला लिख दे रहा हूं, चाहो तो तुम्हें याद रखने की जरूरत है नहीं वैसे। Eight A by twenty seven R B, critical pressure का है A by twenty seven B square, critical volume का है three N B, three N B. तो ये हमारे Critical Parameters होते हैं। ये क्या होते हैं? ये हमारे Critical Parameters होते हैं। लेकिन, लेकिन अगर हम यहीं पर Z निकालें, PCVC by nRTC, तो Z आएगा क्रिटिकल कंडीशन पे थ्री बाई एट, जो वन से छोटा है, जो वन से छोटा है। क्योंकि अभी हम समझ के आए, क्या समझ के आए, अभी हम लोग ये बात समझ के आए हैं कि अगर हमें किसी गैस को लिक्विड बनाना है, अगर बच्चों हमें किसी गैस को लिक्विड बनाना है तो हमें हर कंडीशन में किसी ना किसी तरह से उसके Z को वन से कम करना पड़ेगा। अगर गैस को लिक्विड बनाना है तो उसके Z को वन से कम करना इंपॉर्टेंट है, वन से कम करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ में आई बात? क्लियर सबको? critical temperature को थोड़ा सा और समझते हैं। फॉर्मूला क्या है इसका? Eight A by twenty seven R B. समझो critical temperature क्या दिखाता है कि गैस को कितना ठंडा करना पड़ेगा। जरा सोच के देखो, दो gases हैं, एक का critical temperature minus twenty degree Celsius है और एक का critical temperature 500 डिग्री सेल्सियस। सोचना जा कहीं, क्योंकि हम इसका मतलब अब अलग ले लेते हैं। सोचना, अगर रूम टेम्परेचर पे देखें, मतलब 500 के ऊपर लिक्विड नहीं बनेगी, 500 के नीचे बन जाएगी, 499, 490 सब पे बनेगी। माइनस बीस से ऊपर नहीं बनेगी, माइनस दस, माइनस जीरो, माइनस बीस से नीचे बन जाएगी। अगर मैं रूम टेम्परेचर पर बात करूं जो लगभग 25 डिग्री सेल्सियस होता है, इस गैस को लिक्विड बना पाना इंपॉसिबल, इस गैस को लिक्विड बना पाना इंपॉसिबल, बट इस गैस को लिक्विड बना सकते हैं। तो टेम्परेचर हमें अपर लिमिट दे रहा है, जितना ऊपर होगी लिमिट उतना ज्यादा रेंज मिलेगा लिक्विड बनाने का। अपर लिमिट जितना ऊपर होगी किसी गिवन टेम्परेचर पे बना पाने के चांसेस उतने बढ़ेंगे। तो जिस गैस का critical temperature ज्यादा है उस गैस का लिक्विफैक्शन आसानी से होता है। जिस गैस का बच्चों critical temperature ज्यादा है उस गैस का लिक्विफिकेशन आसानी से होता है। तो तुम्हें इस बात को ध्यान रखनी है, अगर गैस का ए ज्यादा है, ए ज्यादा होने का मतलब ए क्या रिप्रेजेंट करता है? अट्रैक्शन फोर्सेस, यानी उसमें अट्रैक्शन ज्यादा है। अट्रैक्शन ज्यादा है तो उसमें कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा होगी, उसमें कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा होगी। कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा है यानी दबाव पाना आसान है तो Compressibility Factor कम होगा। कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा है तो Compressibility Factor कम होगा। कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा है या अट्रैक्शन ज्यादा है तो उसको लिक्विफाई करना आसान होगा, उसको लिक्विफाई करना आसान होगा और ऐसी गैस का critical temperature भी ज्यादा होगा। ये अभी हमने समझी इस बात को लॉजिक से कि जिस गैस को लिक्विफाई करना आसान होगा उस गैस का critical temperature ज्यादा होगा। जिस गैस को बच्चों लिक्विफाई करना आसान होगा उस गैस का critical temperature ज्यादा होगा। जरा इस बात को समझो, इस बात को जरा अच्छे से समझो कि अगर हम इन्हीं सब बातों को अलग-अलग तरह से घुमा फिरा के बोलते हैं, कभी कह दिया कि ये ये गैस है, बताओ इनमें से किसका ए ज्यादा है किसका टी ज्यादा है, तो जिसका ए ज्यादा उसका टी ज्यादा। तो ये इन सारी बातें आपस में जुड़ी है। जिसका जेड कम उसका ए ज्यादा, या जिसका जेड कम उसका critical temperature ज्यादा। जेड से critical temperature को रिलेट कर सकते हो, जेड से लिक्विफैक्शन को रिलेट कर सकते हो, लिक्विफैक्शन से अट्रैक्शन को रिलेट कर सकते हो कि जिस gases में अट्रैक्शन ज्यादा जैसे अमोनिया में, तो उसका लिक्विफाई करना आसान होगा। तो ये सारे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इस पे अलग-अलग लॉजिकल क्वेश्चन बनते हैं, अलग-अलग लॉजिकल क्वेश्चन बनते हैं। एक और टाइप के टेम्परेचर की हम बात करते हैं इस चैप्टर में, विच इज इन्वर्जन टेम्परेचर। क्या नाम है इसका बच्चों? Inversion temperature. इन्वर्जन का मतलब क्या है? ये रिलेटेड है जूल थॉम्सन इफेक्ट से। वैल्यू याद रखने की जरूरत नहीं है, वैल्यू याद रखने की जरूरत नहीं। इसका रिलेशन क्या है कि अगर कोई भी रियल गैस, कोई भी रियल गैस एक्सपेंड कर रही है, कैसे एक्सपेंड कर रही है? फ्रीली, मतलब उसे तुमने वैक्यूम में छोड़ दिया, बलून में गैस भरी और गैस को छोड़ दिया, अगर वो गैस अपने इन्वर्जन टेम्परेचर से ऊपर है, अपने इन्वर्जन टेम्परेचर से ऊपर है और अपने इन्वर्जन टेम्परेचर से नीचे है, तो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग गैस के एक्सपेंशन से या तो गैस गर्म हो जाएगी या गैस ठंडी हो जाएगी, या तो गैस गर्म हो जाएगी या गैस ठंडी हो जाएगी। जबकि आइडियल गैस को अगर मान लो मैं फ्री एक्सपेंशन करूं तो फ्री का मतलब, फ्री का मतलब क्या है? मुफ्त का। फ्री का मतलब मुफ्त का।
बाहर से कोई भी प्रेशर ना हो, बाहर से कोई भी प्रेशर ना हो, ये मतलब है फ्री का, वैक्यूम में एक्सपैंड। तो आइडियल गैस को तो देखो ना ही कोई वर्क करना पड़ेगा, ना ही मिलेगा, ना ही अट्रैक्शन ना ही रिपल्शन। आइडियल गैस एक्सपैंड कर जाएगी बिना किसी वर्क के, टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आएगा, उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। लेकिन वही तुम रियल गैस को, जैसे जब हम होता है ना अपने माउथ को काफी ज्यादा ओपन करके अगर गैस को एक्सहेल करें ऐसे, तो वहां पे हमें जो गैस फील होती है वो ठंडी फील होती है। क्यों? क्योंकि गैस एक्सपैंड कर गई और इन्वर्जन टेम्परेचर से नीचे। ज्यादातर गैसेस का इन्वर्जन टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, तो गैस ठंडी हो जाती है। वही कोई ऐसी गैस एक्सपैंड करी जो अपने इन्वर्जन टेम्परेचर से ऊपर है तो गर्म। क्यों? क्योंकि ज्यादा टेम्परेचर पे रिपल्शन डोमिनेट करता है, कम टेम्परेचर पे, या ये कह सकते हो यहां पे Z इसका वन से आगे जाने लगेगा और यहां पे इसका Z one से पीछे आने लगेगा। तो ये जूल थॉम्सन इफेक्ट है, इसको chemistry के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत कम इंपॉर्टेंट है, chemistry के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत कम इंपॉर्टेंट है, बट फिजिक्स में इसके क्वेश्चन हैं, कुछ मॉड्यूल्स में, डीपीपीज में तुम्हें ये क्वेश्चन मिल जाते हैं जूल थॉम्सन इफेक्ट का, कि इस गैस को लिया ये हीट करेगी या कूल करेगी। हाइड्रोजन हीलियम जैसी गैसेस जिनका ए बहुत छोटी गैसेस हैं, नॉन पोलर, तो जिनका ए बहुत कम है उनका इन्वर्जन टेम्परेचर भी बहुत कम है, उनका इन्वर्जन टेम्परेचर भी बहुत कम है। तो यह भी कहा जाता है जूल थॉम्सन इफेक्ट में कि हाइड्रोजन हीलियम जैसी गैसेस हमेशा अपने इन्वर्जन टेम्परेचर से ऊपर रहती हैं, तो उनमें तो हमेशा हीटिंग ही होती है। ऐसी गैसेस बहुत छोटी गैसेस, जैसे इसका हमने जब ग्राफ देखा था तो इन गैसेस का Z भी वन से ज्यादा था हमेशा, याद है ग्राफ में ये कुछ ऐसी गैसेस थी जिनका Z ऐसा था, नॉर्मल गैसेस का ऐसा होता है, हाइड्रोजन हीलियम का ऐसा होता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि ये ज्यादातर नेगेटिव, ज्यादातर पॉजिटिव डेविएशन ही दिखाती है, छोटी गैसेस है, पॉजिटिव डेविएशन ही दिखाती है। तो बच्चों हमने तीन टाइप के टेम्परेचर पढ़े हैं। critical temperature जिसकी वैल्यू है eight A by twenty seven R B, boil temperature जो बताया था आइडियल बिहेवियर वाला ए बाय आर बी, और inversion temperature two A by R B. तो critical temperature सब में छोटा है, बॉयल बड़ा है, इन्वर्जन टेम्परेचर और ज्यादा बड़ा है। तो ये सब कुछ एक्स्ट्रा बातें हैं जो एनसीईआरटी में नहीं लिखी हैं, NEET में वैल्यूज नहीं पूछी जाती हैं। इन टेम्परेचर्स का अगर मतलब याद है तो ज्यादा बेटर है।
कि भाई critical temperature का मतलब क्या है? वो टेम्परेचर जिससे नीचे गैस लिक्विड बनेगी। बॉयल टेम्परेचर का मतलब क्या है? वो टेम्परेचर जिसपे गैस आइडियल बिहेवियर दिखाएगी। इन्वर्जन टेम्परेचर का मतलब क्या है? वो टेम्परेचर जिसके ऊपर या नीचे गैस में हीटिंग या कूलिंग का चेंज दिखेगा, एक्सपेंशन होने पे हीटिंग या कूलिंग का चेंज दिखेगा। तो ये हो जाते हैं हमारे तीन टाइप के टेम्परेचर और Critical Parameters. जैसा कि ये वाला क्वेश्चन देखें, कब आया हुआ है? NEET 2018 में, बहुत पुराना क्वेश्चन नहीं है, NEET 2018 में आया है कि van der Waals कांस्टेंट दिए हैं अमोनिया, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और CO2 गैस का, कौन सी गैस सबसे ज्यादा इजीली लिक्विफाई होगी? तो ये ध्यान रखो, इजी लिक्विफिकेशन का मतलब critical temperature ज्यादा, इजी लिक्विफिकेशन का मतलब ए वैल्यू ज्यादा, इजी लिक्विफिकेशन का मतलब जेड की वैल्यू 1 से कम। सारी चीजें आपस में रिलेटेड है, सारी चीजें आपस में रिलेटेड है। तो जिसका ए सबसे ज्यादा है उसका लिक्विफिकेशन सबसे आसान होगा, जिसका ए सबसे कम है यानी हाइड्रोजन, उसका लिक्विफिकेशन सबसे ज्यादा डिफिकल्ट होगा, उसका लिक्विफिकेशन सबसे ज्यादा डिफिकल्ट होगा, सबसे ज्यादा डिफिकल्ट होगा। gases को लिक्विफिकेशन के ऑर्डर में अरेंज करना है। हमें critical temperature दिया हुआ है गैस का, अब इन gases को लिक्विफिकेशन के ऑर्डर में अरेंज करना, तो मैं बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि फटाफट सारे बच्चे इसको अरेंज करके दिखाएं, फटाफट सारे बच्चे अरेंज करके दिखाएं कि gases को हम कैसे अरेंज करेंगे। हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। सबसे कम critical temperature किसका है? हीलियम का। critical temperature और लिक्विफिकेशन प्रोपोर्शनल होते हैं, है ना सही बात? तो सबसे मुश्किल होगा हीलियम का। हीलियम के बाद कौन है? हीलियम के बाद है हाइड्रोजन, तो उसके बाद नंबर आएगा हाइड्रोजन का, उसके बाद नंबर आएगा नाइट्रोजन का, और सबसे आगे नंबर आएगा ऑक्सीजन का। यही इनके ए का भी वैल्यू होगा, यही इनके ए का भी वैल्यू होगा। तो आंसर कौन सा मिल गया? आंसर मिल गया ऑप्शन बी। लिक्विफिकेशन का ऑर्डर भी critical temperature, लिक्विफिकेशन का ऑर्डर, critical temperature का order, van der Waals constant A का ऑर्डर सब सेम रहता है। Liquefaction, critical temperature, van der Waals constant सबका ऑर्डर सेम होता है। जेड का ऑर्डर चाहिए तो जेड का ऑर्डर उल्टा होगा, जिसका लिक्विफिकेशन आसान उसका जेड कम। जेड हमेशा आसान लिक्विफिकेशन की तरफ इशारा करता है, जिसका लिक्विफिकेशन आसान उसके लिए जेड की वैल्यू उतनी कम, उसमें अट्रैक्शन फोर्स उतना ज्यादा डोमिनेट करेगा, उसके लिए जेड की वैल्यू उतनी ज्यादा कम होगी।
तो बच्चों इसी के साथ ये कंप्लीट होता है चैप्टर। सरफेस टेंशन और विस्कोसिटी तुम फिजिक्स में पढ़ोगे, इस चैप्टर में नहीं पढ़ोगे, भले एनसीईआरटी में हेडिंग है। तो एक बार इस पूरे चैप्टर को रिवाइज कर लो और जितने भी नोट्स में होमवर्क क्वेश्चन है, जितने भी हमारे एनसीईआरटी में होमवर्क क्वेश्चन है, उनको सॉल्व कर लो। आज के लिए तुम्हारा काम इतना है। आज के लिए तुम्हारा काम ये रहेगा कि तुम्हें सारा का सारा पूरा चैप्टर इसको स्ट्रॉन्ग करना है, रिवाइज करना है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन ट्राई करना है। कुछ क्वेश्चन स्लाइड्स में एडेड हैं, उनको भी ट्राई करना है जो रियल गैस, आइडियल गैस के न्यूमेरिकल, इन सब बातों पे बेस्ड है। तो मिलते हैं बच्चों अगले क्लास में अगले चैप्टर के साथ। पहले ही मैं बता चुका हूं अगला चैप्टर कौन सा होने वाला है। अगला चैप्टर होने वाला है रेडॉक्स रिएक्शन, जहां पे हम ऑक्सीडेशन नंबर, रिडक्शन समझना, रिड्यूसिंग एजेंट, इन सब चीजों की बातें करेंगे। और रेडॉक्स रिएक्शन chemistry में अगर पूरी chemistry ले लो, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फिजिकल, पूरी chemistry ले लो, तब भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर तुमसे भगवान जी आके कहें कि बेटा तुम सिर्फ NEET एग्जाम में एक चैप्टर तैयार करके जा सकते हो, तो मैं हर बार रेडॉक्स रिएक्शन चुनूंगा, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगली क्लास से हम लोग शुरू करेंगे redox reaction chapter. Thank you all, have a great day, bye bye.